पाच लोग को एक रीमोट डॉल म्यूजियम में बुलाय जाता है इसके बाद एक एक करकर मिस्ट्रियस लिए मर रहे है अब इसके बीचे का रीजन क्या है? कि सरोय वर्स को ढूनना है आज के हमारी मुवी डॉल मास्टर ये एक होरर थ्रिलर मुवी है इस मुवी की स्टोरी मल्टि लेड है तो इस मुवी का एक्सप्रियंस वो और भी इन्हांस करती है तो चलिए इस मुवी को एक्सप्रियंस करना स्टार्ट करती है मुवी स्टार्ट होती है और हमें एक स्टोरी सुनाई जाती है एक लड़का एक लड़की से बहुत पैर करता था इसलिए उसने उस लड़की के लिए डॉल बनवाई थी पर उसे ये नहीं पता था कि डॉल भी उससे पैर कर सकती है एक दिन जिस लड़की से वो पैर करता था उसकी लाश उसे मिली और उस लड़की का मर्डर सस्पेक्ट वही बन गया विलेजवालों ने खुदी उसे पनीश किया, मार डाला और गार दिया लास्ट चीज जो उस लड़की ने देखी वो डॉल थी जिस जगा पर उसे गार रहे थे, उसी जगा पर डॉल भी थी डॉल इस लड़की से बहुत प्यार करती थी तो हमेशा उसके ग्रेव के पास ही वो बेठी रही यहाँ इस स्टोरी में लड़की को मारने वाले भी डॉल ही थी यह स्टोरी हमारी यहाँ खतम हो जा दिये और हम प्रेजेंट दिखाये जाता है हमारा में क्यारक्टर हम देखते है जिसका नाम है हेमी हेमी अपनी गाड़ी से डॉल म्यूजियम में चाह रही है वो अपनी मदर से बात करी होती है कब वापस आएगी किस तरह से जा रही है यसे उसे बताती है ये बाती कर रही है तो भी उसका call cut हो जाता है जिस एरिया में जाती है इस एरिया में कोई भी range नहीं है आगे चल कर एक लड़का उससे lift मांगता है ये भी हमारा main character है जिसका नाव में तेसंग हमी उसके लिए गाड़ी रोकती है तो तेसंग कहता है कि मुझे डॉल म्यूजियम जाना है ये दोनों एक की जगा पर जा रहे है तो एक साथ जाते है इनका म्यूजियम जाने के लिए reason ये है कि ये दोनों डॉल के लिए मौडल करने वाले है यानि कि जिस तरह से दिखते उसी तरह से डॉल बनने वाली है यहाँ पर और तीन लोग को भी इन्वाइट किया गया है तेसंग और हेमी दोनों म्यूजियम पहुचते हैं और वहाँ पर एक फोटोग्राफर भी है हेमी को देखती है यह फोटोग्राफर उसके फोटो निकाल लेता है हेमी जब इस फोटो को देखती है तब उसके पीछे रेड ड्रेस में एक लटकी थी वो पीछे मूरती है पर पीछे कोई नहीं है म्यूजियम में डॉल्स को मॉडल करने के लिए और कुछ लोग को बुलवाया गया है उसमें एक स्टुडेंट है और एक राइटर है यह जो हमारी राइटर है यह ज़रा अजीब है इसके हाथ में डॉल होती है यह किसी से भी जादा बात नहीं करती है उसके चेहरे से यह दुखी लगती है इन सब लोग को अंदर इन्वाइट किया जाता है इस म्यूजियम का ओनर जिसका नाम हमें चाव यह इन सब से मिलता है सब लोग अपने आपको इंट्रोडियोस करवाते है इनके जो प्रोफेशन ते ही क्या करते है ही मैंने आल्रेडी आपको बता दिये है इनके नाम हम इनके प्रोफेशन से ही मानेंगे अगर आपको इनके नाम से मैं एक्स्प्रेशन करूंगा तो ज़रा कॉम्प्लिकेट हो सकता है इसके लिए ज़रा इसे इजी करते है चाओ जब यहाँ तेसं को देखता है तो ज़रा सप्राइस्ट है चाओ ने तेसं को कभी भी बुलाया नहीं था तेसं एक प्रोफेशनल मॉडल है और चाओ को कभी भी प्रोफेशनल मॉडल नहीं चाहिए क्योंकि अगर डॉल प्रोफेशनल मॉडल से बनवाई के तू दनी रियलिस्टिक नहीं लएगे रियल लोगों को बुलाया गया और उनसे मॉडल करवाया गया तो यह सही हो सकता है चाव फिर तेशन से कहता है कि मैंने तो तुम्हें इन्वाइट नहीं किया था तेशन केता है कि हाँ मुझे पता है पर मुझे यहाँ होना था मुझी म्यूजियम देखना था और मॉडल भी करना था तेशन यह करने के लिए बहुत ही एकसाइटेड है चाव तेशन से कहता है कि पहले हमारी आर्टिस से तुम मिलो और फिर हम डिसाइड करेंगे यानि कि actual doll create करने वाली अब decide करेगी कि तेसंग पर doll बनवानी चाहिए या नहीं चाओ फिर सब लोग को जहाँ पर doll रखी हुएती है वहाँ लेकर जाता है यहाँ बहुत सारी doll है तो सब pictures लेने लग जाते है चाओ केता है कि यह सब doll real human से ही inspired है उपर से artist आती है जिसका नाम है इम इम तेसंग को देखती है और उसे वो पसनाता है यानि कि अब वो यहाँ रुख सकता है चाओ फिर सब लोग को उनके rooms दिखाता है हेमी जब अपनी room देखती है तो आचानक से डर जाती है एक बड़ी से doll की हाथों में mirror है इस घर में बहुत सारे dolls है तो यह भी उसका ही पार्ट है वो doll के face को notice करती है इस face की details brilliant है हेमी अपने खिटकी से नीचे देखती है तो नीचे एक red dress में लड़की है या वही लड़की है जो उसके picture में भी आई थी है हेमी को अप dolls के face pictures निकालने है वो writer से मिलने के लिए जाती है उससे कहती है यह pictures लेने के लिए जा रही हो क्या तुम मेरे साथ चलोगी पर यह writer इसमें interested नहीं है वो writer से कहती है कि यह जगा ज़रा strange है क्या तुमें नहीं लगता यह सुनकर writer उससे अंदर बुलाती है अंदर एक chandelier है और उस पर भी बड़ी सी doll है यह doll देखकर writer भी डरी हुई थी हेमी उसका भी photo लेती है कहती है कि इतनी जादा details है ऐसा लगता है कि इनमें भी soul है हेमी यहाँ पर writer के doll पर बैठने वाली थी पर writer ने गुसा होकर वो doll अपने हाथों में ले ली हेमी उसे sorry कहती है हेमी पुछती है कितने सालों से तुमारे पास यह doll है writer कहती है कि जब से मैं छोटी थी तब से मेरे पास यह doll है और यह doll नहीं है इसका नाम भी है वो समझती है कि इस डॉल में सोल है और उसका एक अच्छा फ्रेंड वो है उसे लगता है कि उसने डॉल एडॉप्ट की थी As a real person ही उसे treat करती है हेमी को अजिब लगता है कि डॉल का नाम भी है हेमी कहती है कि मेरे डॉल का नाम मुझे कभी भी याद नहीं है हमेशा नहीं beautiful डॉल आती थी तो पुरा ने डॉल को में फेक दीती थी इनकी conversation यहीं खतम होती है नेकसे में हम देखते है कि जब हेमी फोटोज ले रही थी तभी उसे strange आवाजे सुनाए दी यह आवाजे एक डोर के नीचे basement से आ रही थी हमी यह देखने के लिए नीचे आती है पर चाओ अंदर है हमी पुछती है कि इस specimen में क्या है चाओ कहते है यह जगा wine store करने के लिए बहुत ही अच्छी है क्योंकि यहां का temperature right है थोड़ी दर में यह सब मिलकर lunch करते है lunch करते हो फिर से writer की doll का subject निकलता है यह आपर उसे पूछा जाता है कितने साल होगे तुमारे पास यह doll है इस writer को year, month, or day सब कुछ पता है इसमें से student कहती है कितने साल होगे तुमें से fake क्यों देती है photographer कहता है कि इसमें soul हो सकती है वो फिर explain करता है कभी-कभी जो चीज़े हम use करती है जो हमें अच्छी लगती है उसमें soul आ जाती है सब लोग को यह bullshit लगता है artist कहती है कि जब भी मैं कोई doll बनाती हो तो मेरी पूरी soul उसमें डाल देती हो यह एक अच्छा way है चीज़ों को देखने के लिए तो सब लोग इस पर agree करते है लंज के बाद doll के पास सब लोग photo ले रहे है यहां हम देखते हैं वराइटर का जब photo लिया जा रहा था तो अचानक से वो disturbed हो जाती है उसे कुछ आवाजे सुनाई देती है और इस आवाजों को रेजिस्स करती है वो चकर आकर नीचे किर जाती है उसके bag में उसकी कुछ दवाईया थी तो यह सब उसे देते है और उसके room में जाक कर उसे सुना देते है वराइटर को यह सब हो रहा था तो सब लोग distracted थे इसका फाइदा उठा कर तेहसंग वहाँ से निकल जाता है डारेक्ली चाओ के office में आता है चाओ के office में कुछ ढून रहा है सब चीज़े investigate कर रहा है चाओ अचानक से office में आता है तो तेहसंग वही cupboard में छूप जाता है इस cupboard में हम देखते है तेहसंग के neck के पास हाथ आ चुका है तेहसंग डर कर देखता है तो एक बड़ी सी doll यहाँ भी है थोड़ा सा आवाज होने की वज़े से चाओ को पता चल जुका है कि तेहसंग यही है तेहसंग को भाहर निकाल कर पूछता है कि हाँ तुम क्या कर रहे थे तेहसंग केता है कि मेरी girlfriend को में call करना चाता था पर यहाँ network नहीं है इसलिए मैं आपका phone यूज कर रहा था चाओ उसे warning देकर छोड़ देता है नेक सिन में हम देखते है कि चाओ basement में आता है और एक आदमी को वहाँ बांदा हुआ है इसी basement में इन सब पाचों लोग के photos भी है चाओ इस आदमी को कही कर जाता है कि वो वापस आएगा हेमी स्टुडन के साथ hangout कर रही होती है हेमी के हाथ पर एक बड़ा सा scar है जो स्टुडन देखती है स्टुडन इसके बारे में उसे पूछती है हेमी कहती है कि मैं छोटी थी तभी एक by accident मेरा हो गया था उसी वज़े से मुझे चोट लगी थी वो राइडर के डॉल नीचे पड़ी हुई थी तो हेमी उसे उटाती है और एक चेर पर रख देती है इसके बाद डिरेक्ली हम देखते है कि वो डॉल राइडर के पास आ चुकी है हेमी जरा म्यूजियम से बाहर निकलती है वो रख फिर से उसे रेडरेस वाली लड़की दिखती है उसके पास जाकर उसे वो बाते करती है यह इस लड़की से उसका नाम पूछती है इस लड़की का नाम मिना है तेसंग भी म्यूजियम से निकलता है तो Hemie उसे आवाज देती है तेसंग उसके पास आता है पर तब तक Mina वाहाँ से गायव हो चुकी है यह उसे बहुत इस्टेंज लगता है यह दोनों बात करते है तभी आर्टिस्ट मिन Hemie को बुला लेती है Hemie उसे मिलने के लिए जाती है आर्टिस्ट हो से कहती है कि तुम भी डॉल्स में बहुत इंट्रेस्टेट हो हेमी एक स्कल्प्चर है इसलिए उसे डॉल में बहुत इंट्रेस्ट है यहाँ पर बहुत सारी डॉल है तो हेमी ये सब डॉल्स देखती है इसमें से एक डॉल नीचे वो जिस लड़की से मिली जिसका नाम था मीना उसे बहुती मिलती जुलती है वो आर्टिस से बुछती है कि यह तो मीना की डॉल है तुम उसे मिली तुम्हें कैसे लगा हैमी कोई सवाल समझता नहीं आर्टिस कहती है कि मुझे लगा तुम एक दूसरे को जानती हो मिना हमेशा तुम्हारे बारे में बहुत सारी बाते करती है मिना ने कहा था कि हैमी जब उसे पहली वार देखीगी तो उसे रिगक न refund कर लिगी यह सब कहे कर आर्टिस हैमी को जाने के लिगेती है नेक्स्ट रूम से मीना बाहर निकलती है हार्ट प्रोकन है और रो भी रही है हेमी जब अपनी रूम में आती है तो राइटर जग चुकी है वो बहुत ही गुसिम है क्योंकि उसकी डॉल को किसी ने काट डाला है यह राइटर हेमी को इसके लिए मार ही डालना चाती है यहाँ बार एक फोटो हम देख सकते है जिसमें हेमी डॉल को मार रही है हेमी इसे डिनाय करती है कि उसने इसा कुछ भी नहीं किया है वो राइटर को फिर से चक्करा दी है और वही वो गिर जाती है नेकसिन में हमें आर्टिस्ट इम और चाव यह दोनों बेस्मेंट में आयो होई दिखते है जिस आदमी को उन्होंने चेन करकर रखा है उससे वो पुछते है यह तुमारे लास्ट आयो है तुमें करोगे या नहीं उससे थोड़ा सा वक देखकर वहाँ से वो चले जाते है रात में बाकी लोग जब डिनर कर रहे है तो सब वंडर करते है कि डॉल को किसने मारा होगा इसमें फोटोग्राफर कहता है कि हमें पता नहीं कि किसने मारा है पर जो भी किया था उसके पीछे सिंबॉलिक मिनिंग था ये सब इंट्रेस्टेट हो जाते है ये फोटोग्राफर कहता है कि डॉल में सोल होती है और ये सोल उनके नेक से नीचे जाती है अगर उनके नेक से हम उसे तोड़ते तो हमर सकती है उसी तरीके से रैटर की डॉल भी मारी कई थी ये बहुत ही सूबर स्टीजस है तो उस पर कोई भी बिलीव नहीं करता फोटोग्राफर और भी उनने कन्विन्स करता है वो कहता है यहां आसपास ये गाव है जहां पर एक डॉल ने बहुत सारे लोगों से बदला लिया था यहां बैठे हुए सब लोग रियलाइज करते कि एक्चुल में ये सब लोग उसी गाव से है यानि कि इनके एंसिस्टर वही रहते थे इन सब को बहुत ही अजीब लगता है वो राइटर रात में उठती है क्योंकि उसे लगता है कि उसके रूम में कोई है वो यहां वहाँ देखती है पर उसके शैंडिलियर में जो डॉल थी और वो अलाई हो चुकी है उस पर जबक पड़ती है उसे मार डालती है डिनर करकर हैमी ज़रा म्यूजियम से बाहर निकलती है उसे फिर से वहाँ मीना देखती है मीना रो रही है तो हमी उसे बोचती है यह तुम रोक क्यों रही हो मीना गहती है कि तुमने मुझे पहचाना नहीं तुम ऐसा क्यों कर रही हो तुम मुझे पहचान नहीं पारी इसलिए मैं बहुत ही सैड हू हमी मीना उको सहारा देने के लिए उसके हाथ पगड़ती है पर इसके हाथ खुन से भरे हुए है हमें इससे बहुत इडर जाती है और भागने लगती है अचानक से इसका बेर फिचलता है और नीचे गीर कर वेहोश हो जाती है नेक्से में हम देखते हैं कि व्राइटर की तबियत कैसी है यह चेक करने के लिए स स्टीयर्शन स्टार्ट ओजाएगी हमी का भी कोई अता पता नहीं है तो जरा डर रहे हैं स्टूइण और वोट फिर जाने के लिए इडर रही है फोटो ग्राफर फिर उसके साथ जाता है टो खिलो जब ये चेक करते हैं, तो हर टॉयलेट में एक डॉल है, ये स्टूडेंट बहुत डरती है, पर फिर भी उसे जाना पड़ता है, बहुत देर होती है, पर फिर भी वो बहार नहीं आती, फोटोग्राफर वंडर करता है, कि अंदर चल क्या रहा है, ये जानने के लिए उक फोटोग्राफर का भी एक्सिडन्ट हो चुका है, और हो मर चुका है, नेक सीन में हम देखते हैं, हमी जब बेहोश है, तो उसे अपनी बच्चपन की एक याद आती है, इसके इस मेमरी में एक डॉल के साथ हो खेल रही है, और ये डॉल मीना की ही है, वो सबने में डर कर उ क्या अब तु मुझे पैचान रही हो, हमी कहती है कि मैं तुम से डरती हो, मेरे पास मताना, और वहाँ से भागती है, मीना को बहुत ही हर्टफूल महसुस होता है, हमी अब यहाँ से भाग रही है, अपनी कार की चावी निकालती है, पर आगे चल कर ही चावी नीचे गिर ज क्याता है, वो गहता है कि तुम ही वो किलर हो, जो सब लोग को मार रही हो, क्योंकि सब लोग मर चुके है, सिर्फ हमी बची हुई है, हमी कहती है कि मैं तुम सब को समझा सकती हो, उसे कहती है कि उसके बचपन की डॉल सब लोग को मार रही है, पर यह वो बिलीव नहीं कर प बुंच्टिये जी क्यों लगता है क्यों इस नहीं किया है एक्च्छल में एक सांग के पास एक फोट में मार्री है हमने देखा है कि फोटक्राफर सौट्फर में स्टूर्ट के टौस लेट अब मेरी सुरूर it एक लड़का था जो एक लड़की से बहुत प्यार करता था उस लड़की को किसी ने मार डाला पर गाहवालों ने पूरा शक इस लड़के पर डाल दिया मुवी के फस में हमें जो स्टोरी सुनाए गई थी ये वही स्टोरी है इस लड़के की डॉल उसे पیار करती थी उसने ठान लिया था कि सब लोगों से वो बदला लेगी उसने ये विलेज के सब लोगों को मार डाला था जिन लोगों ने उस लड़के को मारा था उन्हीं लोगों की नेक्स जनरेशन ये पास लोग थे जो अब म्यूजियम में आये थे इन में से तीन लोग मर चुके सिर्फ हैमी और तेश संग बचा हुआ है ये डॉल अभी इन सब लोगों को मार कर बदला लेना चाहती है हम एक फ्लेश बैक देते हैं जिसमें हमें इम और उसका हस्बन लिखता है जो बेस्मेंट में बंदा हुआ आदमी है वो इम का ही हस्बन है जब इम और उसका हस्बन यंग था तब उन्होंने इस डॉल को देखा था और इस डॉल को अपने घर पर वो लेकर आये थे पर इसी डॉल की सोल अब इम में खुश चुकी है और वो सब लोगों से बदला ले रही है इम कहती है कि तुम दोनों तड़ब तड़ब के मरोगे और वहाँ से निकल जाती है तैसक इम के पास जाने के कोशिश करता है पर इनकी गंतन पूरी पीछे गुमती है ये बहुती डर जाते है अब इन दोनों को जल्दी से यहाँ से बाहर निकलना है वो हेμी से पुछता है कि तुम्हारी कार किस कहा है उसे खराख ओसे लोकेशन बताती है तुमने के लिए निकल पढ़ता है हेमा अपना प्रोटेशन कर सके उसके लिए उसे एक गन दे दीता है हेमा जब अक्onner थी तब उसके पास मिना आती है मीना उसे ये थी है कि इमने मुझे कहा है कि अगर मैं उसकी help करूँगी तो तुम्हें वो जाने देगी मीना ही थी जो सब लोग को मार रही थी हेमा डर कर मीना पर गन चलाती है मीना अंदर से हर्ट हो जाती है पर अपना काम कंपलीट करने के लिए वहाँ से निकल पड़ती है मीना तेसं के पास जाकर उस लेटका देती है हेमी हत्कड़ी से बंदी हुई थी पर तेसं को help करने के लिए यह हत्कड़ी तोड़ देती है अचनक से उसे फोटोग्राफर की बात यादाती है अगर डॉल को मारना होगा तब उसे गर्दन तोड़ देनी है मीना की डॉल उसने इम के रूम में देखी थी तो डॉल ढूनने के लिए वहाँ पोच्चती है इस डॉल को तोड़ने ही वाली थी पर वहाँ मीना पोच जाती है और इस डॉल को गाइप कर देती है मीना कहती है कि तुमने तब मुझे छोड़ क्यों दिया था तुम मझे हट क्यों कर रही हो मीना की आखे अपलाल हो चुकी है वो बहुत ही गुस्से में है जल्दी से हेमी वहाँ से भाग जाती है इसके नेक सिन में चाओ को बेस्में में आते हुए दिखते है इम के हस्बन को यहाँ बांदा हुआ है इसे ओ बात ही करता है चाओ कहता है कि तुमें हमारे लिए एक डॉल बनवा नहीं पड़ेगी यह डॉल सिर्फ इम का हस्बन बना सकता है क्योंकि उसे ही करना आता है यह डॉल जो बनवाना चाते है यह उस लड़के की है जिसे मार दिया गया था अगर लड़की की डॉल बन जाए तो उसमें सोल आ सकती है यह लड़का और उसकी भेमी का हमेशा एकसाद रहे सकते हैं चाव आर्टिस्ट इम का प्रदर है उस डॉल ने आर्टिस्ट को पॉसेस कर लिया है डॉल ने कहा है कि उसका प्यार जो लड़का है उसके अगर तुम डॉल बनाओगे तो आर्टिस्ट को जाने देखी इसलिए ये सब चाव कर रहा है आर्टिस्ट के हस्बन को पता है ये डॉल जो है वो एक इविल डॉल है वो इस डॉल को हेल्प नहीं कर सकता इसके लिए हो मना करता है आर्टिस्ट का हस्बन ये डॉल ग्रेट करे इसलिए चाव और आर्टिस्ट दोनों मिलकर और उसे वो मारने वाली थी, तभी हेमी के हाथ पर सकार उसे दीख जाता है, उसे बच्पन की एक याद आती है, हेमी छोटी थी और अपने डॉल से, यानि कि मीना के साथ वो खेल रही थी, यह खेलते खेलते रस्ते पर आके, रस्ते पर इन दोनों से एक गारी ठकराने वाली पर हेमी ने मीना को प्रोटेक किया था, अब मीना को रेलाइज होता है, कि हेमी बच्पन में उसे बहुत प्यार करती थी, इसलिए अब उसे वो छोट देती है, यहाँ पर आर्टिस्ट इम पोच्चती है, आर्टिस्ट ने मीना को कहा था, कि हेमी को मार डाले, पर मीना बहुत ही गुस्सा होती है मीना की डॉल को तोड़ देती है मीना इसी वज़े से मर जाती है आर्टिस्ट हेमी को मारने के लिए उसका गला दबाती है तभी उस वर गोली चल जाती है यह आर्टिस्ट के हजबन नहीं गोली चलाई थी आर्टिस्ट के अंदर डॉल की सोल है गो एक चाको लेकर आर्टिस्ट को मार डालती है, आर्टिस्ट के हस्बन ने भी चाओ को मार डाला है, आर्टिस्ट अभी भी थोड़ी सी जिन्दा है, उसका हस्बन उसके पास आता है, आर्टिस्ट कहती है कि अब मैं मर रही हूँ, तब उस डॉल ने मुझे जाने दिया है, हमारी मुवी खतम हो जाती है तो इस मुवी में एक इविल डॉल एक लड़की से प्यार कर दी थी इसे वज़े से उस लड़की की प्रेमिकाओ को भी उसने मार डाला लोगों ने उस लड़के को मारा तो इन सब लोगों से बदला लेने के बाद भी उसकी जनरेशन को मार दिया रहे थी जब आर्टिस्ट और उसका हस्बन इस डॉल को अपने घर लेकर गए तो आर्टिस्ट को इस डॉल ने पोजिस कर लिया उस लड़के को मारने वालों की न्यू जनरेशन अभी भी जिन्दा थी इसलिए आर्टिस्ट और चाव ने इन सब को म्यूजेम में बुलाया और एक एक कर कर मारने वाले थे हेमी ने बच्वन में अपनी डॉल को अबेंडन कर दिया था उस डॉल को इन्होंने अलाइव किया और सबसे बदला लेने के लिए यूज़ कर रहे थे उन्होंने डॉल को कहा था अगर वो उसे हेल्प करेगे तो हेमी को जाने देंगे वो ऐसा कभी भी करने नहीं वाले थे आर्टिस्ट चाव के सिस्टर थी और डॉल ने आर्टिस्ट को पुझेस कर लिया था डॉल ने चाव को कहा था कि अगर वो उसे हेल्प करेगा तो वो आर्टिस्ट को जाने देगी इसलिए सब वो कर रहे थे आर्टिस्ट का हाजबन इन सब के लिए मना कर रहा था इसलिए उसे based man ने बन कर दिया गया था लास्ट में हम देखते हैं कि artist का husband artist को मार कर उसे मुक्त कर देता है हिमा की doll मीना उसे protect करते हुए ही मर गई लास्ट में हम सब लोग की body जलाते हैं यानि कि किसी की भी soul किसी और चीज़ में न गुज जाए इसी तरह से इस movie के ending हो जाती है यही हम आज का वीडियो खतम करते हैं अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देजेगा बहुत सारी movies लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्स्राइब कर देजे और बेल अडिशन आइकों दबने मत भूले फिर से मिलेंगे और एक निमोई के साथ तब दे के लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिये